हे गाइज नमस्कार, आप लोगों का top 10 classes में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। तो आज की क्लास में हम लोग चर्चा करने वाले हैं कक्षा 10 के प्रश्नावली 2 की दूसरी अध्याय की चर्चा करने वाले हैं। आइए उस प्रश्नावली 2.2 को स्टार्ट करने से पहले कुछ महत्वपूर्ण फार्मूले हैं जिसको पढ़ लेने से आपका जो प्रश्नावली 2.2 है वो पूरा सरल हो जाएगा, पूरा ईजी हो जाएगा। तो वो कुछ फार्मूले क्या है मैंने इधर लिख के रखा है, जैसे कि शून्यांकों का योगफल। यदि मान लिया जाए कि कोई द्विघात समीकरण है, द्विघात समीकरण क्या है? द्विघात समीकरण ax² plus bx plus क्या हो c बराबर क्या हो 0 हो, ये कोई द्विघात समीकरण है। अब यदि कोई ये द्विघात समीकरण हो और इनके शून्यांकों का योगफल, शून्यांकों का योगफल का मतलब होता है कि इनके दो एस, देखिए जिनकी घात जितनी अधिक होती है, द्विघात समीकरण में दो शून्यक होंगे, त्रिघात समीकरण में तीन शून्यक होंगे और चार घात में चार शून्यक होंगे। तो भैया हमने बता के रखा कि जिसकी घात जितनी अधिक रहेगी उतने उसके शून्यक होंगे। अब आपको ये पता होना चाहिए कि शून्यक क्या होते हैं। तो शून्यक वो होते हैं कि जिनका मान शून्यक ऐसे कोई आएंगे वे वैल्यू जिसको समीकरण में रखने के बाद, ऐसे वैल्यू जिनको समीकरण में रखने के बाद पूरे समीकरण का मान क्या हो जाए, शून्य हो जाए, वो आपके क्या कहलाते हैं, शून्यक कहलाते हैं। तो क्या कर रहा है कि शून्यांकों का योगफल alpha plus beta, alpha plus beta बराबर क्या है, माइनस एक्स का गुणांक। तो माइनस एक्स का गुणांक, देखिए एक्स का गुणांक कौन है, बी है, तो माइनस लगा है तो माइनस फार्मूले में लगा है, तो एक्स का गुणांक कौन हो गया, माइनस बी। उसके बाद एक्स स्क्वायर का गुणांक, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक कौन है, ए है, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक ए हो गया। यानी आपका फार्मूला तैयार हुआ अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी अपान ए। यानी यदि अगर हमको कहीं अल्फा प्लस बीटा का मान निकालना हुआ तो अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या हो जाएगा, माइनस बी बटे ए हो जाएगा। इतनी बातें क्लियर हो गई। यही दूसरा फार्मूला हम लोग क्या उपयोग करने वाले हैं, शून्यांकों का जो गुणनफल है, शून्यांकों का गुणनफल। तो शून्यक कौन कौन है, अल्फा और बीटा है। तो हाँ अल्फा प्लस बीटा निकाल रहे थे, यहाँ अल्फा इंटू बीटा निकालेंगे। तो अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या हो जाएगा, अचर पद। तो अचर पद वो होता है जिनमें जो है आप किसी का गुणा न किया गया हो। तो ये हो गए सी, अचर पद यहाँ कौन है भैया, सी है। तो अचर पद सी, उसके बाद एक्स स्क्वायर का गुणांक यानी बटे ए हो गए। लास्ट तीसरे फार्मूले का हम लोग उपयोग क्या करने वाले हैं, इन्हीं 1, 2 और 3 फार्मूले पे प्रश्नावली 2.2 कंप्लीट हो जाएगा डियर गाइज आप लोगों का। तो तीसरा फार्मूला हम लोग क्या उपयोग करें, यदि मूलों का योगफल अल्फा प्लस बीटा हो और गुणनफल क्या हो, अल्फा इंटू बीटा हो, तब समीकरण क्या होगा। तो तब समीकरण क्या होगा, एक्स स्क्वायर Alpha plus beta into x, ये मूलों का योगफल प्लस मूलों का गुणनफल बराबर 0। तो चलिए उम्मीद करते होंगे कि आप इस फार्मूले को नोट कर लेंगे अपने नोट्स में और इसको एक बार दो बार रिवाइज कर लेंगे जब तक आपका इस कंप्लीट नहीं हो जाता। आइए आपकी प्रश्नावली 2.2 को स्टार्ट करते हैं। डियर गाइज, आप लोग वीडियो को देख लेते हो, वीडियो को लाइक करना भूल जाते हो, तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और लाइक नहीं किए होंगे तो एक बार ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आइए प्रश्नावली 2.2 को हम लोग कंटिन्यू करते हैं। ठीक, ये हो गया प्रश्नावली 2.2। क्या करा, जरा सा हम लोग सवाल को एक बार पढ़ लेते हैं भैया। क्या कर रहे हैं आपसे, निम्न द्विघात बहुपद के शून्यक ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है? बहुपद के शून्यक ज्ञात करना है और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता की क्या करना है, जांच करना है। आपको शून्यक भी निकालना है और साथ साथ में संबंध के सत्यता की जांच करना है। तो आइए सबसे पहले सवाल को देखते हैं। सबसे पहला सवाल है x² minus 2x minus 8। तो पहले का पहला सवाल x² minus 2x minus 8, ठीक, क्या है, यही सवाल है, एक बार मिला लेते हैं जी। x² minus 2x minus 8 कह रहा है कि शून्यक ज्ञात कीजिए और संबंध के सत्यता की जांच कीजिए। तो सबसे पहला काम हम लोग क्या करेंगे, इसका शून्यक निकालेंगे। तो शून्यक निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, समीकरण को जीरो के इक्वल करेंगे। तो समीकरण को जीरो के इक्वल कर देंगे। ठीक, अब क्या हो गया, या तो आप इसको यहाँ रहने दीजिएगा, अगले स्टेप में लिखेंगे x² minus 2x minus 8 बराबर क्या हो गया, जीरो हो गया। इतनी बातें क्लियर आई, हम लोग उधर जीरो कर दिए। अब क्या है कि हमको 8 का गुणनखंड करना है। 8 का गुणनखंड ऐसा किया जाए जिसको हमको जोड़ने या घटाने पे क्या आ जाए, 2 -2 प्राप्त हो। ये देखिए कितना है, 8 है, ध्यान से समझिएगा, ये 8। अब 8 का फैक्टराइजेशन करना तो हम लोग 4 गुणे 2 लिख सकते हैं। 8 का गुणनखंड यानी गुणा के रूप में खंड करना है। फिर उसके बाद हम क्या लिख सकते हैं, 8 को लिख सकते हैं 1 गुणे 8 लिख सकते हैं जी, बिल्कुल लिख सकते हैं हम लोग 1 गुणे 8। फिर उसके बाद और कुछ लिखा जा सकता है? नहीं लिखा जा सकता, यानी 8 के दो गुणनखंड संभव हैं, 4 गुणे 2, 1 गुणे 8। अब देखिए इन दोनों में से कौन सा गुणनखंड लेने पर मुझे -2 मिल जाए, ये बीच वाला पद ध्यान दीजिए। जिनको गुणनखंड नहीं आता उनको यहाँ गुणनखंड सीखने का एक सुनहरा मौका हम आपको दे रहे हैं डियर गाइज। वैसे काफ़ी बच्चों को गुणनखंड आ जाना चाहिए क्योंकि कक्षा 9 में 8 में आप लोगों ने गुणनखंड अच्छे तरीके से पढ़ा पढ़ रखा है और पढ़े भी हैं। जो नहीं पढ़े हैं उनके लिए हम ये बता रहे हैं कि देखिए ये क्या है, 4 दूनी 8, 1 गुणे 8, 1 अट्ठे 8, ये भी है, पर हम इन दोनों में से दोनों को नहीं रख सकते, किसी एक को रखेंगे। अब देखिए किसको रखने पर कितना लाना है, -2 लाना है। कितना लाना है, -2। अगर मैं कहूँ आपसे क्या इस 4 और 2 को जोड़ देंगे तो 4 और 2 को जोड़ने पे तो 6 मिल रहा है, यानी जोड़ने पे मुझे नहीं मिलेगा। क्या करें, घटाया जाए। तो अगर घटाते हैं, यदि हम लोग कहें कि इसे -4 कर दे और इसे +2 कर दे, तो -4 में से 2 घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, -2 मिल जाएगा। ये बातें क्लियर हो गई। तो आइए अब हम लोग इसको लिखते हैं। क्या लिखेंगे, ये x² हो गया, ये माइनस क्या हो जाएगा यहाँ 4x plus कितना हो जाएगा 2x। तो 4 में से 2 घटा देंगे -2x आ जाएगा, -8 उतार लेंगे बराबर कितना हो गया 0। अब इसको हम लोग मूव कर लेते हैं। आइए अब देखिए दोनों में क्या कॉमन है, दोनों पे यहाँ एक x है, यहाँ भी एक x है, दोनों में x common है। तो जब दोनों में x common है तो यहाँ से एक x बाहर हुआ तो एक x बचा, यहाँ एक x ये वाला बाहर हो चुका तो क्या बचा है, -4 बचा है। आगे देखिए प्लस, अब दोनों में क्या कॉमन है, यहाँ देखिए, अब आप कहोगे सर यहाँ तो कुछ कॉमन नहीं हो रहा है, कॉमन है भैया 2 2 चौके 8, तो 2 कॉमन है, तो यहाँ कितना बचा x बचा। अब 2 से भाग दे देंगे तो 2 चौके 8 ये हो गए। अब देखिए दोनों में कौन कॉमन है, दोनों में आपको x minus 4 दोनों तरफ दिखाई पड़ रहा है, प्लस के इधर प्लस के उधर, तो x minus 4 इधर कॉमन हो गए। तो अगले वाले कोष्टक में बचा क्या, x plus क्या बच गया, 2 बच गया। ठीक, आपको क्या निकालना है, शून्यक निकालना है। तो एक बार हम इसको 0 के बराबर करेंगे तो x minus 4 बराबर 0, तो 4 का पक्षांतर कर देंगे, 4 उधर चला जाएगा तो -4 उधर गया तो क्या हो गया +4। तो एक शून्य का आपका ये आ गया, एक शून्य का आपका ये आ गया। फिर क्या है, ये x plus 2 बराबर क्या किया जाए 0, तो इसको 2 को उधर लेके जाएंगे तो x बराबर -2 आपका आ जाएगा, तो दूसरा शून्य ये आ गया। यदि इसे हम लोग क्या मान ले, ये अल्फा है, ये क्या है बीटा है। यदि इसे हम क्या मान ले, ये हम मानते हैं ये आपका क्या है अल्फा है, इसे हम लोग क्या मानते हैं अल्फा, इसको क्या मान लेते हैं बीटा मान लेते हैं। तो वो बोला था शून्य ज्ञात कीजिए, तो शून्य क्या है 4 है और -2 है। अब वो क्या कर रहा था कि शून्यांकों का योगफल और शून्यांकों के गुणांकों, सॉरी कह रहा शून्यांकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता ज्ञात कीजिए। यानी आपको जो है इनके शून्यांकों के संबंध की सत्यता की जांच करना है। तो आइए हम लोग निकालते हैं। यदि हमने क्या कहा, संबंध के सत्यता की जांच, संबंध के सत्यता की जांच की जांच। ठीक, संबंध के सत्यता की जांच। ठीक, अब इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले हम लोग निकालते हैं शून्यांकों का योगफल। शून्यांकों का योगफल, तो शून्यांकों का योगफल का फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ के रखा, इसे आप अल्फा प्लस बीटा कहते हैं। ठीक, अल्फा प्लस बीटा बराबर आपने पढ़ा है माइनस बी बटे ए, माइनस बी बटे ए। तो भैया ध्यान से समझिएगा, मैंने क्या बोला आपको, दो ठो हैं। देखिए एक मिनट आप जरा सा समझिएगा। अल्फा प्लस बीटा, ये मैंने कहा था आप इसे अल्फा मान लेंगे, इसे क्या मान लेंगे, बीटा मान लेंगे। ये आपका अल्फा, ये आपका बीटा। तो अल्फा प्लस बीटा, तो अल्फा का मान कितना है, 4 है, और बीटा का मान कितना है, -2 है। तो 4 में से 2 घटा देंगे, कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 2। तो क्या हम इसे 2/1 लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। तो अल्फा प्लस बीटा बराबर कितना मिला, 2/1, 2/1। आप देखिए ये 2 किसका गुणांक है, ये 2 किसका गुणांक है भैया, ये 2 जो है आपका क्या है, x का गुणांक है। वहां मत जाइए, आप यहां देखिए, ये 2 जो है किसका गुणांक है, x का गुणांक है। और फार्मूले में आपको वहां माइनस लगाना है, तो ये किसका गुणांक है, माइनस x का गुणांक है, माइनस x का गुणांक है, और बटे एक, एक, तो यहाँ कुछ नहीं है तो एक यहाँ हो जाएगा। एक किसका गुणांक है, एक्स स्क्वायर का गुणांक है, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो इस प्रकार आपके शून्यांकों के योगफल के संबंध की सत्यता की जांच हो गई। कैसे, सोचो, शून्यांकों का योगफल है अल्फा प्लस बीटा बराबर, आपने क्या हल किया, अल्फा का मान 4 था, बीटा का मान -2, 4 में से 2 घटाए 2/1 आ गए। अल्फा प्लस बीटा का मान आपको ये मिला। अब अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता था, आपने पढ़ा था माइनस एक्स का गुणांक। तो ये देखिए, ये जो 2 है वो क्या है, x का गुणांक है, पर माइनस लग गया तो -2 माइनस एक्स का गुणांक हो गया। फिर आपने क्या पढ़ा, एक्स स्क्वायर का गुणांक, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक कौन है, 1 है। तो इस प्रकार आप संबंध की सत्यता की जांच कर लिए। अब यहीं अगर हमको क्या हो, गुणांकों की, तो शून्यांकों का गुणनफल, शून्यांकों का गुणनफल, तो शून्यांकों का गुणनफल क्या हो जाएगा, alpha into beta, alpha into beta. तो अल्फा कितना है भैया, 4 है, और बीटा कितना है, -2 है। तो 4 दूनी कितने आ गए, -8 बटे क्या कर लिए, 1 कर लिए। ये अल्फा इंटू बीटा आ गया। ठीक, अब देखिए ये 8 जो है ये आपका क्या है, -8, तो -8 यहाँ क्या है, सी का काम कर रहा है। देखिए आप सी इससे तुलना करेंगे तो ये क्या है, ये -8, तो इसमें एक्स नहीं लगा है तो ये क्या हो जाएगा, अचर पद। क्या हो जाएगा, अचर पद, और बटे एक, एक क्या है भैया, एक्स स्क्वायर का गुणांक है, तो ये हो गया एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो आप देख सकते हैं, आप फार्मूले में मिला सकते हैं कि अल्फा इंटू बीटा बराबर अचर पद बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक और अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस एक्स का गुणांक बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो इस प्रकार आपका जो पहला सवाल है वो कंप्लीट होता है। आगे हम लोग देख लेते हैं दूसरे सवाल को। दूसरा सवाल इसका क्या कर रहा है, ये तो पहले का पहला नंबर था, अब पहले का दूसरा नंबर हम लोग देखेंगे। आइए पहले का दूसरा क्या कहता है। अगर आपको ये पहला सवाल समझ में आ गया होगा तो आप आसानी से दूसरा सवाल भी हल कर सकते हैं। अगर जिनको कहीं भी कोई भी डाउट रह गया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करेंगे। तो आपका दूसरा सवाल क्या है भैया, 4s² क्या है, 4s² फिर माइनस 4s plus कौन है भैया, 1 है, यही है, ठीक। चलिए अब आप देखिए यहाँ सबसे पहले 4 का गुणा 1 से कर देंगे, गुणन पहले इनको क्या करेंगे, ऐसे करेंगे 4s² 4s² ध्यान दीजिएगा ये आपका s है, ठीक, और माइनस कितना है 4s है, ठीक, प्लस 1 बराबर कितना है 0। अब ध्यान दीजिए आप क्या है, अब क्या करते हैं कि 4 का गुणा 1 से करते हैं, तो 4 गुणे 1, 4 का गुणा 1 से किए 4 आ गया, 4 गुणे 1 बराबर कितना आया 4। अब इस 4 का हमको गुणनखंड करना है, तो 4 का गुणनखंड 2 गुणे 2, 4 गुणे 1, यही दो ही चीज़ संभव है। अब देखिए कि मुझे क्या लाना है बीच में, बीच में मुझे -4 लाने हैं, क्या लाने हैं -4। तो -4 कब आएगा, ये भाई 4 4 और 1 जोड़ोगे 5 आएगा, 4 में से 1 घटा दोगे 3, ये चीज़ तो संभव नहीं, इसको हम भूल जाएंगे। अब 2 दूनी 4, 2 2 4, ऐसे अगर जोड़ दे तो +4 आ जाएगा, और मुझे -4 चाहिए तो -2 और -2 जोड़े तो -4 मिल जाएगा। तो यानी ये हम इनको क्या लिखने वाले हैं, -2s और -2s, ठीक भैया। आप इसे 25 नहीं समझेंगे, ये एस है, ये एस है, ठीक, प्लस क्या हो गया 1 हो गया, बराबर 0, और ये उतार लिए 4s², ठीक। अब आगे हम लोग आगे बढ़ते हैं, फिर हम लोग क्या करेंगे, अब देख पा रहे होंगे कि दोनों में कॉमन, तो देखिए 2 कॉमन है और s common है, 2s common है और यहाँ भी 2s, तो 2s common लेंगे, तो एक s यहाँ बाहर आ गया, 2 दूनी 4, तो यहाँ 2s बचा, यहाँ तो दोनों बाहर आ गए, 2s बाहर आ गए, तो यहाँ कुछ नहीं बचा, 1 बचा। अब यहाँ देखिए दोनों में क्या कॉमन है, सबसे पहले तो इसको हम माइनस बाहर करेंगे, माइनस बाहर करते हैं, ठीक। अब देखिए ना तो यहाँ 2 है, यहाँ 2 है, पर यहाँ 2 नहीं, यहाँ एस है, यहाँ एस नहीं, तो कुछ नहीं कॉमन, तो एक कॉमन लेते हैं, माइनस एक कॉमन लिए तो ये माइनस बाहर हुआ तो ये प्लस हो गया, पर यहाँ तो माइनस हो जाएगा क्योंकि यहाँ प्लस था, तो प्लस का उल्टा क्या हो गया माइनस, बराबर 0। अब दोनों में क्या कॉमन है, दोनों में 2s minus 1, तो बचा क्या अगला 2s minus 1, ठीक, बराबर 0।
एक बार इसको 0 के बराबर करते हैं तो 2s minus 1 बराबर 0, तो 1 को उधर करेंगे तो 2s equal to 1 आ गया, s बराबर आ गया आपका 1/2। तो एक शून्य ये निकला, इसे हम लोग क्या मान लेंगे, इसे मान लेंगे अल्फा। क्या मान लेंगे, अल्फा। और एक बार हम लोग क्या करते हैं, इसे करते हैं तो 2s minus 1 equal to 0, 1 उधर गया तो क्या हो गया भैया, 2s equal to 1, minus 1 उधर गया प्लस हो गया, s equal to हो गया 1/2। तो दूसरा शून्य ये निकला, इसे आप क्या मान लेंगे, इसे आप बीटा मान लेंगे, मान लिए। अब आइए हम लोग क्या करते हैं, संबंध के सत्यता की जांच करते हैं। संबंध के सत्यता की जांच, संबंध के सत्यता की जांच। ठीक, सबसे पहले मूलों शून्यांकों का योगफल, तो शून्यांकों का योगफल, तो शून्यांकों का योगफल लिखते हैं, शून्यांकों का योगफल अल्फा प्लस बीटा बराबर, तो अल्फा प्लस बीटा बराबर, तो अल्फा कितना है भैया 1/2 है और बीटा कितना है 1/2। तो इनको जो कैलकुलेट करेंगे तो एक एक जोड़ देंगे, 2 2/2 कैंसिल हो गया, पूरा मिला जुला कि 1/1 आ गया। ठीक, ये अल्फा प्लस बीटा आ गया, अल्फा प्लस बीटा बराबर 1/1। अब आप देख पा रहे होंगे जो ये 1 है, यहाँ देखिए जो आपके 1 है, आपने फार्मूला में पढ़ा है 1 जो है x का गुणांक होता है, 1 जो है वो किसका गुणांक है, s का गुणांक है। तो आप यहाँ देखिए, यहाँ पर अगर मैं क्या कहूँ, अगर मैं आपसे कहूँ कि यहाँ 4 से क्या कर दे, गुणा कर दे और 4 से भाग, तो क्या मिल जाएगा 4/4। केवल समीकरण को बनाया, देखिए जिससे गुणा कर दीजिए उसी से भाग कर दीजिए, तो कोई मतलब निकलने वाला नहीं है। तो अगर हमने 4 से गुणा किया और 4 से भाग किया तो 4 बटे क्या मिल गए, 4 मिल गए। इतनी बातें क्लियर हुई। अब आप देखिए ये जो 4 है अगर दोनों को काट देंगे तब भी आपको 1 ही मिलेगा, यानी समीकरण में कोई प्रभाव नहीं हुआ है। तो देखिए ये जो 4 है, इस 4 को आप क्या लिख सकते हैं, देखिए इस 4 को हम लोग लिखते हैं, ये 4 क्या है, यहाँ मिलाइए, ये s का गुणांक है, किसका गुणांक है, s का गुणांक है, पर माइनस लगा है तो हमने फार्मूले में पढ़ा था माइनस पहले से ही है, तो लिख देंगे ये माइनस x का गुणांक है, किसका गुणांक है, x का गुणांक है। और बटे क्या हो जाएगा, ये 4 किसका गुणांक है, आप देखिए यस का गुणांक है, पर हम लोग फार्मूले में क्या पढ़े हैं, यक्स स्क्वायर, तो ये यक्स स्क्वायर का गुणांक हो जाएगा। आप यहाँ यस भी लिख सकते हैं, यहाँ यस भी लिख सकते हैं। आगे क्या देखेंगे, शून्यांकों का गुणनफल, शून्यांकों का गुणनफल, तो शून्यांकों का गुणनफल क्या हो जाएगा, अल्फा इंटू बीटा। तो अल्फा का मान कितना है, 1/2 है, और बीटा का मान कितना है, 1/2। तो गुणा करते हैं 1 1 के 1 और 2 दूनी 4। तो ये 1 क्या होता था, 1 क्या होता था, आप ध्यान से समझिएगा, एक आपका होता था अचर पद, एक क्या होता था आपका अचर पद। तो ध्यान दीजिए इसे हम लोग क्या लिखेंगे, एक देखिए यहां मिलाइए, एक क्या है आपका अचर पद है, अचर पद और बटे क्या है, 4 जो है वो एक्स स्क्वायर का गुणांक है, पर एक्स यस वहाँ है एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि संबंध की सत्यता की जांच हो गई। अल्फा इंटू बीटा बराबर 1/4 आया और एक आपका अचर पद है और 4 एक्स स्क्वायर का गुणांक है, यही संबंध बताता है। तो इस प्रकार आपका पहले का जो पहला सवाल और जो दूसरा सवाल था वो कंप्लीट हो जाता है। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले सकते हो। फिर हम आगे की क्लास को कंटिन्यू करते हैं। अब हम लोग दो सवाल तो हल कर लिए, अब तीसरा सवाल आपका क्या है? तीसरा सवाल है 6x² minus 7x। थोड़ा सा हम लोग इसको व्यवस्थित करके लिखते हैं ऐसे, थोड़ा सा आपके बुक में ऐसे दिया भैया, 6x² minus 3 minus 7x। तो हम इसको व्यवस्थित करते हैं तो 6x², फिर इसको पहले लिख लेंगे माइनस 7x, ये बाद में माइनस 3 बराबर क्या कर दी 0। अब हमने क्या बताया था, 6 का गुणा 3 से करते हैं तो 6 गुणे 3 करते हैं, इधर रफ में 6 गुणे 3 बराबर कितना आ गया 18। अब इस 18 का हमको फैक्टराइजेशन करना है, गुणनखंड करना है। गुणनखंड करने से मुझे बीच में क्या लाना है, इन दोनों के जो गुणनखंड आएंगे उनको जोड़ने या घटाने पे -7 आना चाहिए। तो देखो क्या 9 गुणे 2 लिख सकते हैं आप, 6 गुणे 3 लिख सकते हैं, फिर आप 18 गुणे 1 लिख सकते हैं। 18 1 18, 6 3 18, 9 2 18। पर आपको पता है 18 में 1 जोड़ेंगे तब 19 आएगा, 18 में से 1 घटाएंगे 17, मुझे बीच में 7 चाहिए तो यहाँ तो मिलने वाला नहीं। 6 में 3 जोड़ोगे 9, 6 में से 3 घटाओगे 3, तो ये भी नहीं मिलने वाला। अब देखिए 9 में से 2 घटाएं तो 7 आया, पर मुझे -7 चाहिए, तो यहाँ -9 में से अगर 2 घटा दे तो -7 मिल जाएगा। यानी इस 7x को हम ये जरूर लिख सकते हैं, 7x को -9x plus 2x लिख दिए और ये -3 बराबर 0, और ये वाला पद ऐसे सेम टू सेम उतार लिए। अब क्या करना है, तीसरे स्टेप में हमको कॉमन ढूंढना। देखिए 3 दूनी 6, 3 त्रिका 9, तो ये 3 कॉमन हो गया। फिर दोनों में x है तो 2x common हो गया, 3x common ले लिए तो क्या बचा यहाँ, 3 दूनी 6 तो 2x बचा है। फिर यहाँ कितना बचा, 3 से भाग देंगे तो 3, 2x minus 3 आ गए। अब यहाँ देखिए न तो 2 इधर है न तो x इधर है, यानी दोनों में कोई कॉमन नहीं, और जहाँ कोई कॉमन नहीं वहाँ एक बेचारा कॉमन होता है, तो जब एक कॉमन लिए तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, 2x minus 3 बराबर 0। अब दोनों में क्या कॉमन है, दोनों में 2x minus 3 common है, 2x minus 3 यहाँ भी यहाँ भी। फिर उसके बाद क्या बचा भैया, 3x और प्लस क्या बचा 1 बराबर 0। ठीक, एक बार ये वाला पद 0 के बराबर करेंगे तो 2x minus 3 बराबर 0, तो 3 उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये 3 उधर गए तो क्या हो गया भैया, प्लस 3 हो गया। आइए 2 इधर चला गया तो x बराबर क्या हो गया, 3/2, तो x की वैल्यू क्या आ गई 3/2। ये आपका एक शून्यक हो गया, इसे आप अल्फा मान लेंगे। ठीक, उसके बाद क्या करेंगे अगला, 3x plus 1 बराबर 0, 1 उधर चला गया तो 3x, अब 1 उधर गया तो -1 हुआ, अब 3 इधर जाएगा तो बटे में हो जाएगा x बराबर -1/3। ये आपका दूसरा शून्यक हो गया, जिसे आप क्या मान लेंगे, बीटा मान लेंगे। क्या मान लेंगे, बीटा। आइए संबंध के सत्यता की जांच करते हैं। संबंध के सत्यता की जांच करते हैं तो पहला हमको क्या करना है, सत्यता की जांच करना है। सत्यता की जांच, तो सबसे पहले क्या करना है, हमको शून्यांकों का योगफल चेक करना है। शून्यांकों का योगफल, तो शून्यांकों का योगफल अल्फा प्लस बीटा बराबर, तो अल्फा प्लस बीटा, तो अल्फा का मान कितना है, 3/2 है, ठीक, 3/2 है, और बीटा का मान कितना है, 1/3। इसे आप हल करेंगे, 3 और 2 का एलसीएम लेंगे 6 आएगा, ठीक। तो इनका गुणा यहाँ कर देते हैं, 3 त्रिक का 9 और 2 1 के 2, 9 में से 2 घटा दिए कितना आ गया, 7, ठीक, 7 बटे कितना आ गया, 6 आ गया, ठीक, कितना आ गया, 7/6। अब देखिए जो 7 है यहाँ मिलाइए, ये 7 क्या है, x का गुणांक है, पर माइनस x का गुणांक होगा, तो इसे लिखेंगे, इस 7 को क्या लिखेंगे हम लोग, जरा सा आप लोग ध्यान दीजिएगा, यहाँ लिखते हैं कितना आया, 7/6 आया है। ये 7 क्या है, माइनस एक्स का गुणांक है। किसका गुणांक है, माइनस एक्स का गुणांक है। और ये जो 6 है वो किसका गुणांक है, एक्स स्क्वायर का गुणांक है, एक्स स्क्वायर का गुणांक है। तो इस प्रकार आप इसके संबंध की सत्यता की जांच कर लिए। क्यों? क्योंकि आपने पढ़ा था अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस एक्स का गुणांक बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक। इसी प्रकार हम लोग क्या निकालेंगे, शून्यांकों का गुणनफल, शून्यांकों का गुणनफल, ठीक। तो शून्यांकों का गुणनफल निकालेंगे, तो शून्यांकों का गुणनफल अल्फा इंटू बीटा, ठीक। अल्फा का मान कितना है, 3/2, और बीटा का मान 1/3, वो भी माइनस में, तो 3 1 के 3 माइनस 3 और 2 तिहाई 6। तो देखिए ये जो माइनस 3 है वो आपका क्या है, यहाँ देखिए माइनस 3 आपका क्या है, अचर पद है। क्या है, अचर पद है। और बटे क्या, 6, 6 क्या है, एक्स स्क्वायर का गुणांक है, एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो इस प्रकार ये भी मिल रहा है, आपने पढ़ा था ना कि अल्फा इंटू बीटा बराबर अचर पद बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक, तो अचर पद बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो संबंध के सत्यता की जांच सरल है, केवल आपको करना है, जुनून लाना है, वो जज्बे होने चाहिए कि हमको करके दिखाना है। 95% टारगेट बनाया हो तो उसके लिए भैया कुछ करना पड़ेगा। ऐसा नहीं होता कि आसानी से 95% आ जाते हैं। वो बच्चे जो आपके 95% टारगेट करके आते हैं, गोल करके आते हैं, तब आपको याद आता है कि काश हम भी उस पोजीशन पे होते। तो वो बच्चे उस दिन रात मेहनत करते हैं और वो मेहनत आप लोगों से मुझे चाहिए। हम आप लोगों के लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं तो आप भी उसके लिए मेहनत कीजिए। और 95% नंबर नहीं आया तो मुझे गारंटी बताइएगा आप, ठीक। आइए आपका 4 नंबर क्या है, आई भी। इसका चौथा नंबर क्या है भैया, चौथा नंबर आपसे कर रहा है 4u² plus 8u, 4u square plus 8u, आगे ये वाला पद नहीं है, सी वाला पद नहीं है, दो ही पद है, कोई दिक्कत नहीं है, डरना नहीं है, सबका गुणनखंड करेंगे हम लोग। आइए तो इसको हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो इसको 0 के बराबर करेंगे, 8u बराबर कितना हो गया 0। तो आप देखिए इन दोनों में क्या कॉमन है, सबसे पहले देखिए u यहाँ भी है, u यहाँ भी है, चलो u common हो गया। फिर क्या कॉमन है, 4 कॉमन है, 4u common लिए तो ये 4 बाहर u बाहर तो u बच गया, आगे 4 दूनी 8, तो u plus 2 बच गए बराबर 0। एक बार हम लोग क्या करते हैं कि 4u बराबर 0 करेंगे, ये वाला चीज इसके बराबर, एक बार क्या करेंगे u plus 2 बराबर 0, तो 2 उधर चला गया तो जो प्लस है वो क्या हो जाएगा माइनस, u की वैल्यू -2 आ गई। एक बार अब जब ये 4 इधर चला गया तो u बराबर 0/4 और u का मान क्या आ गया 0, तो आपके एक शून्य के आगे इसे आप अल्फा मान लेंगे और इसे आप क्या मान लेंगे बीटा। आइए संबंध के सत्यता की जांच करते हैं, संबंध के सत्यता की जांच, ठीक, संबंध के सत्यता की जांच। अब सबसे पहले क्या निकालेंगे, शून्यांकों का योगफल, शून्यांकों का योगफल। तो शून्यांकों का योगफल का फार्मूला क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा आपने माना है। अल्फा कितना है 0 है और बीटा कितना है -2 है, तो 0 में से -2 करेंगे तो क्या आ जाएगा -2। अब ये -2 बटे हम 1 लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब देखिए -2 है क्या, अब आप सोचिए, अब आपके पास तो यहाँ -2 है ही नहीं, तो आप क्या कीजिए कि यदि मैं कहूँ कि यहीं 4 से गुणा और 4 से भाग कर दे, आप पूछो सर कैसे आप जान गए 4 का गुणा करना है। देखो भैया यहाँ कितना है 8 है ना, यहाँ कितना है 8, तो आपको क्या लाने हैं, आपको 8 लाना ही है। तो आप 8 लाने के लिए 4 से यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे, तो 4 से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ कितना आ जाएगा, कितना आएगा भैया आप ध्यान से समझिएगा, तो 4 दूनी 8 और बटे 4 1 के 4, ठीक, ये हो गए। अब आप सोचिए कि ये 8 किसका गुणांक है, ये 8 आपको जो है u का गुणांक है, किसका गुणांक है u का। तो आपने फार्मूले में पढ़ा है माइनस एक्स का गुणांक, तो जैसे ही माइनस करोगे तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा ना, तो मिला ना आपका, तो क्या हो जाएगा, देखिए आपने पाया -8 बटे 4, और ये -8 किसका है भैया, -8 किसका, एक्स का गुणांक, तो माइनस एक्स का गुणांक। तो आप सोचिए एक्स के स्थान पे यहाँ क्या कर दें u का, तो माइनस you, तो माइनस पहले से है और यू, आप -8 ही है, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो 8 आपको मिला, ठीक। उसके बाद बटे ये 4, ये 4 किसका गुणांक है, you square का गुणांक है, तो यहाँ you square का गुणांक कर देते हैं।
फिर अब क्या निकालते हैं, शून्यांकों का गुणनफल। क्या निकालते हैं, शून्यांकों का गुणनफल। तो शून्यांकों का गुणनफल क्या होने वाला है, Alpha into beta, alpha into beta. तो अल्फा का मान कितना है, 0 है, और बीटा का मान -2 है, देख सकते हैं, और मल्टीप्लाई करोगे तो 0, और 0 जो है आपका क्या है, इसे हम क्या लिखते हैं, 0। तो देखिए यहाँ जो आपका अचर पद है, यहाँ अचर पद क्या है, 0 है। क्यों, आप इसको समीकरण कैसे भी तो लिख सकते थे, +0 बराबर 0। तो अचर पद क्या है, 0। तो ये जो है सी, ये क्या है आपका अचर पद है, ठीक, अचर पद, ठीक, अचर पद और बटे आपके क्या है, अचर पद और बटे क्या है, you square का गुणांक। तो यहाँ you square का गुणांक आपको क्या चाहिए, 4। तो आप क्या कर देंगे, यहाँ जैसे ही आप क्या करेंगे, 0 का गुणा 4 से कर देंगे और बटे 4, 4 का गुणा 4 से भाग, तो ये भाग 0 हो जाएगा, पर ये आपका क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का गुणांक यानी you square का गुणांक हो जाएगा, ठीक। तो इस प्रकार आपका ये जो तीसरा और चौथा सवाल था वो कंप्लीट होता है। तो आप अगर इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर हम लोग आगे की तरफ सवाल को कंटिन्यू करते हैं। चलिए हम लोग 4 कर चुके, पांचवें सवाल को अध्ययन करते हैं। पांचवा सवाल क्या है, t² minus 15 है। कितना है, t² minus 15। अब इसका हमको गुणनखंड करना है, तो हम क्या कर सकते हैं, क्या हम इसको इस फॉर्मूले में बना सकते हैं, t² minus 15 को क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट 15 लिख दें, का वर्ग कर दें और बराबर क्या कर दें, 0 कर दें। तो ये देखिए किस फार्मूले का उपयोग होगा, यहाँ हम लोग इस फार्मूले का उपयोग करने वाले हैं। इसका वर्ग करोगे तो यही आ जाएगा। सूत्र कौन सा उपयोग करने वाले हैं, a square minus b square बराबर ए प्लस बी और ए माइनस बी, ये फार्मूले का उपयोग करने वाले हम लोग। अब देखिए यहाँ ए के स्थान पे टी है और बी के स्थान पे अंडर रूट 15 है, तो यहाँ क्या हो जाएगा अब बताइए, ए, तो ए के स्थान पे हम लोग टी का उपयोग करेंगे और बी के स्थान पे अंडर रूट 15, तो ये एक गुणनखंड हुआ, एक भाग। फिर उसके बाद ए के स्थान पे क्या उपयोग कर दिए, टी, और बी के स्थान पे करड़ी में 15, तो ये आ गए। तो इस प्रकार इसका क्या हो गया, सॉरी गाइस, तो इस प्रकार इसका क्या हो गया, गुणनखंड हो गया, t plus under root 15 t minus under root 15। एक बार हम लोग इसको 0 के बराबर करेंगे तो t plus under root 15 को 0 के बराबर करेंगे तो अंडर रूट 15 उधर चला गया, तो क्या आ गया, माइनस अंडर रूट 15। तो एक शून्य तो ये आ गया। एक बार हम लोग क्या करेंगे, t minus करणी में 15 को 0 के बराबर करेंगे, ये वाला पोर्शन, तो ये माइनस उधर गया तो क्या हो गया, प्लस, तो करणी में आ गया 15, ये आ गए दूसरे शून्य। इन्हें हम लोग क्या कर देंगे, बीटा कर देंगे, और इन्हें हम लोग क्या कह देंगे, अल्फा कह देंगे। आइए संबंध के सत्यता की जांच करते हैं। तो सत्यता की जांच, सत्यता की जांच। तो सबसे पहले हम लोग अल्फा प्लस बीटा निकालते हैं, जो शून्यांकों का योगफल। तो अल्फा का मान कितना है, करणी में -15 है, करणी में कितना है -15, और बीटा का मान प्लस करणी में 15, ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे तो 0 बटे क्या हो गया 1 कर सकते हैं। ठीक, अब आप बताइए ये 0, तो आपने क्या पढ़ा था, आपने क्या पढ़ा था कि 0 तो अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस एक्स का गुणांक, तो माइनस एक्स का गुणांक, तो माइनस एक्स का गुणांक। तो आप देखिए यहाँ पर क्या x का गुणांक कहीं आया है? नहीं, x का गुणांक क्या है, 0 है। इसे आप इस प्रकार लिख सकते थे t square minus 0t और प्लस कितना हो गया 15। तो देखिए माइनस एक्स का गुणांक, तो यहाँ x के स्थान पे क्या हो जाएगा t, क्या हो जाएगा t, तो t का गुणांक कितना है 0 है, बटे बटे टी स्क्वायर का गुणांक, टी स्क्वायर का गुणांक, तो टी स्क्वायर का गुणांक कितना है 1, तो टी स्क्वायर का गुणांक क्या है 1 है। इस प्रकार हम लोग क्या निकालेंगे अल्फा इंटू बीटा, तो अल्फा इंटू बीटा, तो अल्फा इंटू बीटा, तो अल्फा कितना है अंडर रूट 15 है और इंटू अंडर रूट 15, तो इनका इनसे मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये केवल 15 आ जाएगा माइनस में, और बटे क्या कर दें 1, तो ये माइनस 15 क्या है अचर पद है, क्या है भैया अचर पद। इनका इनसे मल्टीप्लाई किए तो माइनस 15 आपके क्या है अचर पद, सॉरी यहाँ आप लोग गलत लिखे माइनस, तो ये माइनस 15 क्या है आपके अचर पद है, ठीक, और बटे 1 क्या है, 1 आपका टी स्क्वायर का गुणांक है, तो टी स्क्वायर का गुणांक। तो इस प्रकार आप इसके सत्यता की जांच कर लिए, क्या अल्फा इंटू बीटा बराबर अचर पद, अचर पद आपका क्या है माइनस 15 यहाँ मैच कर रहा है, टी स्क्वायर का गुणांक कितना है 1 यहाँ मैच कर रहा है, अल्फा इंटू बीटा बराबर अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है टी का गुणांक माइनस टी का गुणांक, तो माइनस टी का गुणांक कितना है 0 है, और टी स्क्वायर का गुणांक 1 है, दोनों मैच कर रहे हैं आपके। इस प्रकार आपका पांचवा सवाल क्या हो जाता है कंप्लीट होता है। छठवां सवाल क्या है 3x square है, कितना है भैया 3x square minus x minus 4 बराबर 0, ये है, देख लीजिए एक बार मिला सकते हैं आप जी, बिल्कुल यही है। अब उसके बाद आपसे क्या करा कि आप इसका फैक्टराइजेशन शून्य ज्ञात कीजिए, इसका क्या कीजिए शून्य। लास्ट सवाल है, एक एनर्जी के साथ इसको कंप्लीट करते हैं इस पहले सवाल को। तो 4 तिहाई भैया 4 गुणे 3 बराबर 12, ये तो बातें क्लियर हो गई कि मुझे इनका इनका गुणा करना है। अब लास्ट में यहाँ क्या है 1 है, क्या है 1। अब ऐसा कुछ किया जाए कि मुझे 1 मिल जाए, वो भी माइनस 1। तो देखो यार 4 तिहाई 4 तिहाई 12, और 4 में से 3 घटाएंगे तो 1 आएगा। अब मुझे तो माइनस 1 चाहिए, मुझे तो माइनस 1 चाहिए, तो ये माइनस उठा के यहाँ कर दे, ये प्लस कर दे, तो माइनस 4 में से 3 घटा दे तो माइनस 1 मिल जाएगा, मिला ना। तो यानी इसे हम लिख सकते हैं माइनस 4x plus 3x, 4 में से 3 घटाए माइनस 1, आगे सेम टू सेम उतारना रहता है, ये ठीक। अब देखिए दोनों में क्या कॉमन है, यहाँ x, यहाँ भी x, x common लेंगे, क्या बचा 3x और वहाँ क्या बचा 4। अब देखिए यहाँ 3 है पर यहाँ 3 नहीं, यहाँ x है, यहाँ x नहीं, यहाँ 4 है, यहाँ नहीं 4 है, तो दोनों जगह जहाँ कुछ नहीं वहाँ 1, तो क्या बचा 3x minus 4 बराबर 0। ये दोनों में क्या है, दोनों में 3x minus 4 common है, तो 3x minus 4 ले लिए। फिर क्या बचा भैया, x plus 1 बराबर क्या हो गया 0। एक बार हम ये वाला पद 0 के बराबर करेंगे तो 3x minus 4 बराबर 0, ये माइनस 4 उधर जाता है तो क्या हो गया प्लस 4, और ये 3 इधर गया तो x बराबर क्या आ गया 4/3। तो ये पहला शून्यक निकल के आया, इसे आप अल्फा मान लेंगे। फिर उसके बाद x plus 1 को 0 के बराबर करेंगे तो 1 उधर गया तो x बराबर कितना आ गया माइनस 1, ये आपका आ गया दूसरा शून्यक, इसे आप क्या मान लेंगे, बीटा मान लेंगे। ठीक भैया, पहला शून्यक दूसरा शून्यक। तो आइए सत्यता की जांच करते हैं। किसकी जांच, सत्यता की जांच। तो सत्यता की जांच में क्या निकालना है, अल्फा प्लस बीटा। अल्फा कितना है 4/3 और बीटा कितना है माइनस 1 है, तो बताओ बटे 1 कर लें, हल करते हैं इसे। तो आइए 3 1 का एलसीएम लेंगे 3, 4 1 के 4 और 3 1 के 3, तो 4 में से 3 घटा दिए 1/3 आया। अब 1 1 किसका गुणांक है, माइनस एक्स का गुणांक है, किसका गुणांक है, माइनस एक्स का गुणांक है। ठीक, इसको हम लोग ए ए ऐसे कर लेते हैं। ठीक, और बटे 3 किसका गुणांक है, एक्स स्क्वायर का गुणांक है, एक्स स्क्वायर का गुणांक। और ये तेरी, ये तो आप देख पा रहे होंगे कि alpha into alpha plus beta बराबर तो हमने पढ़ा था माइनस एक्स का गुणांक और बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक मैच कर रहा है, संबंध के सत्यता की जांच हो गई। फिर दूसरा क्या निकालना, अल्फा इंटू बीटा। तो अल्फा कितना है 4/3 और बीटा कितना है माइनस 1, तो मल्टीप्लाई किए, 4 का मल्टीप्लाई माइनस 1 से 4 बटे कितना आ गया 3। ये माइनस 4, माइनस 4 तो अचर पद है ना, तो ये क्या हो गया अचर पद। और 3 क्या है, 3 एक्स स्क्वायर का गुणांक है, एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो इस प्रकार आपका इसका भी सत्यता की जांच हो गया। अल्फा इंटू बीटा बराबर अचर पद, अचर पद क्या है माइनस 4 है, एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है 3 है। तो इस प्रकार आपका पहले का जो 6 पोर्शन दिए गए थे, 6 पार्ट क्वेश्चन दिए गए थे, वो आपके कंप्लीट हो गए। तो गाइज आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, फिर हम लोग सवाल को कंटिन्यू करते बने रहिएगा वीडियो के अंतिम पलों के साथ, अंतिम समय तक बने रहेंगे तो आज हम लोग इस एक्सरसाइज को कंप्लीट कर लेंगे। अब कंप्लीट करने में ज़रा सा भी टाइम नहीं रह गया।
चलिए दूसरा सवाल कर रहा है, एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए और जिसके शून्यांकों का योग और गुणनफल क्रमशः दी गई है। ठीक, द्विघात समीकरण ज्ञात करना है। तो द्विघात समीकरण ज्ञात करना है तो हमने बताया था यदि यहाँ जहाँ मूल है यहाँ शून्यांक हो जाएंगे, यदि शून्यांकों का योगफल अल्फा प्लस बीटा हो और गुणनफल क्या हो अल्फा इंटू बीटा हो, तब के लिए द्विघात समीकरण का फार्मूला हम लोग ये लगाते हैं। ठीक, तो आपका दूसरे का जो पहला नंबर दिया है, दूसरे का पहला दिया है 1/4, क्या दिया है 1/4 कामा -1। तो सबसे पहले वो योगफलों का चर्चा किया है, तो यहाँ आपको दिया जाएगा शून्यांकों का योगफल, शून्यांकों का योगफल। तो शून्यांकों का योगफल आप अल्फा प्लस बीटा दिखाते हैं, तो अल्फा प्लस बीटा बराबर 1/4 दिया है। फिर शून्यांकों का गुणनफल, शून्यांकों का गुणनफल, ये भैया शून्यांकों का गुणनफल, तो इसे आप अल्फा इंटू बीटा दिखाते हो और अल्फा इंटू बीटा बराबर कितना है -1। तब द्विघात समीकरण जो तैयार होता है, तब के लिए जो द्विघात समीकरण का रूप होता है वो फार्मूला क्या था, एक्स स्क्वायर था। क्या था, x square minus alpha plus beta, alpha plus beta x और प्लस अल्फा इंटू बीटा बराबर 0। चलो एक्स स्क्वायर लिख लिए, minus alpha plus beta, alpha plus beta का मान कितना है 1/4 और मल्टीप्लाई एक्स का, तो एक्स का मल्टीप्लाई 1 से कर देंगे, अभी रखे रहते हैं ऐसे, एक्स रख दिए बाहर, और plus alpha into beta, alpha into beta का मान कितना है -1 बराबर हो गए 0। हल करते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस 1 का गुणा एक्स से कर देंगे, एक्स बटे कितना आ गया 4 और प्लस माइनस माइनस तो -1 बराबर 0। आप चाहो तो इस 4 को हटा सकते हो, यहाँ 4 से गुणा करने पर, इस 4 से गुणा कर देंगे तो इस 4 का गुणा यहाँ करेंगे तो 4 एक्स स्क्वायर आ जाएगा। जब यहाँ करेंगे तो यहाँ 4 से 4 कैंसिल हो जाएगा तो माइनस एक्स, यहाँ करेंगे तो -4 बराबर 0। तो इस प्रकार जो द्विघात समीकरण बना वो ये हो गया। ठीक, ये आपका सवाल था। एक बार इसको आंसर हम लोग मैच करा लेते हैं, क्या आप लोगों के आंसर मैच कर रहे हैं एनसीईआरटी से, तो ज़रूर मिलाने का कोशिश कीजिएगा आप लोग। जी बिल्कुल आपके आंसर यही हैं। ठीक, तो चलिए, तो उम्मीद करते होंगे कि आपको जो दूसरे का पहला सवाल है वो समझ में आया है। हम लोग इस फार्मूले का उपयोग करके इसको हल किए हैं। आइए दूसरे को देखते हैं। दूसरा सवाल क्या है, दूसरा सवाल है √2, क्या है √2 कामा 1/3 है। और उसके बाद इधर तीसरा सवाल भी इसी के साथ हम लोग देख लेते हैं। तीसरा सवाल आपका क्या है, तीसरा सवाल है 0 और करड़ी में 5, 0 करड़ी में 5। ठीक, तो क्या है कि अब यहाँ हम लोग मानेंगे, क्या मानेंगे, करड़ी में 2, करड़ी में 2 क्या है भैया, अल्फा प्लस बीटा, अल्फा प्लस बीटा बराबर करणी में 2 दिया है और अल्फा इंटू बीटा बराबर 1/3 दिया है, तब द्विघात समीकरण क्या होगा? तो द्विघात समीकरण का फार्मूला तो पढ़ा दिए ना, क्या पढ़ाए? X square minus alpha plus beta x और प्लस अल्फा इंटू बीटा। अब देखो x square minus alpha plus beta का मान कितना है, करड़ी में 2 है, और फिर क्या कर दिए x और अल्फा इंटू बीटा, तो अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या हो गया 1/3। अब क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर करड़ी में 2 का गुणा एक्स से कर दिए करड़ी 2x, फिर प्लस 1 बटे का हो गए 3। ए भैया 3 को हटाने की ज़रूरत पड़ी, 3 को हटाने की ज़रूरत पड़ी तो 3 से यहाँ गुणा, 3 से यहाँ गुणा, 3 से यहाँ गुणा, 3 का गुणा एक्स स्क्वायर से किए कितना आया 3x square, 3 का गुणा यहाँ किए तो 3 करड़ी में 2x आ जाएगा, फिर जब यहाँ किए तो 3 से 3 का हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, बराबर कितना आ गए 0 का आ गए 0। ठीक, तो ये रहा आपका द्विघात समीकरण जो निकालना था। अब आइए यहाँ पर का दिए हैं 0 करड़ी में 5, तो अल्फा प्लस बीटा बराबर 0 दिया है, अल्फा इंटू बीटा बराबर करड़ी में 5, तो द्विघात समीकरण क्या तैयार होगा, द्विघात समीकरण बराबर क्या होगा, x square minus alpha plus beta x और प्लस अल्फा इंटू बीटा। अब बताओ ये एक्स स्क्वायर हो गया माइनस अल्फा प्लस बीटा बराबर कितना 0, फिर एक्स, ए भैया अल्फा इंटू बीटा बराबर करड़ी में 5 बराबर 0 बराबर 0। अब बताओ 0 का गुणा किसी से कर दो वो का हो जाएंगे 0, तो ये पद 0 करड़ी में कितना बच गया 5 बराबर 0। तो इस प्रकार आपका तीसरा सवाल भी खत्म हो जाता है। इसी लागे लागे चौथा सवाल भी देख लेते हैं। चौथा सवाल क्या है, 1 दिया है, क्या दिया है 1 और 1 दिया है। अब बताओ मैंने क्या माना भाई साहब, ये अल्फा प्लस बीटा बराबर 1 है, अल्फा इंटू बीटा बराबर भी 1 है, तो द्विघात समीकरण, द्विघात समीकरण क्या पढ़े थे, x square minus alpha plus beta x plus alpha into beta. अब बताओ ये एक्स स्क्वायर हो गया minus alpha plus beta, alpha plus beta का मान 1 है, ये x plus alpha into beta का भी मान 1 है, x का गुणा 1 में किए तो x x square minus x plus 1 बराबर 0 बराबर 0 बराबर 0। तो इस प्रकार ये समीकरण आपका यहाँ मिल गया। तो इस प्रकार चौथा, तीसरा और आपका दूसरा सवाल कंप्लीट हो जाता है। तो आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले सकते हो। फिर आगे की दो सवालों को हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं।
चलिए वो दो सवाल आपके क्या हैं लास्ट वाले, एक बार ये कौन सा है, चौथा नंबर है, नहीं पांचवा है भाई साहब, -1/4 और 1/4। और अगला क्या है VI यानी छठवां क्वेश्चन क्या है आपका, 4 और 1 है। पांचवा और छठवां सवाल बताने से पहले अभी तक जितने भाई लोग, जितने गाइज लोग या जो डियर स्टूडेंट वीडियो को देख चुके होंगे तो वीडियो को लाइक नहीं करते, पता नहीं आप लोग के एक लाइक से क्या जाता है आप लोग को। इसको लाइक कीजिए, उसके आपके लाइक करने से एक प्रकार की हम लोगों को एनर्जी मिलती है, तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, नहीं किए होंगे तो, और किए होंगे तो अच्छी बात है। चलिए सवाल को कंप्लीट करते हैं। चौथा सवाल क्या है भाई साहब, यहाँ फिर से वही कहानी, अल्फ़ा प्लस बीटा बराबर -1/4 और अल्फ़ा इंटू बीटा बराबर भी 1/4। तो द्विघात समीकरण का फार्मूला क्या पढ़े थे, x square minus alpha plus beta x और प्लस अल्फा इंटू बीटा बराबर 0। एक्स स्क्वायर उतार लिए, माइनस अल्फा प्लस बीटा का मान कितना है, -1/4x है, प्लस अल्फा इंटू बीटा 1/4 बराबर 0। माइनस माइनस का मल्टीप्लाई किए तो माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस 1/4x, ठीक, और प्लस 1/4 बराबर 0। तो इन दोनों 4 को हटाना हुआ तो 4 से गुणा करेंगे, तो 4 का गुणा किए 4x square, यहाँ किए तो ये 4 कैंसिल हो गया तो x आ गया, यहाँ किए तो यहाँ भी कैंसिल, 1 बराबर क्या हो गया 0। तो इस प्रकार ये द्विघात समीकरण आपको प्राप्त हो जाता है। ठीक, आगे क्या है, 4 और 1 दे के रखा है, तो आप यहाँ क्या करेंगे, अल्फा प्लस बीटा बराबर 4, अल्फा इंटू बीटा बराबर 1। ठीक, द्विघात समीकरण, द्विघात समीकरण, तो द्विघात समीकरण का फॉर्मूला क्या है, x square minus alpha plus beta x plus alpha into beta बराबर 0। तो ये सवाल हम अपने डियर स्टूडेंट के लिए, अपने प्यारे प्यारे स्टूडेंटों के लिए छोड़ देते हैं। आप इसको सॉल्व कीजिएगा और सॉल्व करने के बाद कमेंट बॉक्स में इसके जो आंसर हैं आप उसको कमेंट में झोंक दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा कि हमारे ये क्वेश्चन आ गए। क्या करना, अल्फा प्लस बीटा का मान 4 रख देंगे और अल्फा इंटू बीटा का मान 1 रख देंगे, हल कर लेंगे। देखना चाहते हैं कि क्या हमारे जो गाइज हैं, जो हमारे स्टूडेंट हैं, वो इन सवाल को हल कर सकते हैं, हल कर सकते हैं, क्योंकि आप लोग क्या हैं, आप लोग मेहनत कर रहे हैं तो आप लोग हल कर सकते हो। तो आज की जो क्लास है, आज का जो लेक्चर है, यहीं समाप्त होता है और उम्मीद करते होंगे कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, और वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you dear student.